Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याए में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में Daybook क्या है, तथा Daybook और उसके अन्य आप्शन्स कैसे उप्योग करते हैं आपको ध्यान होगा, Manual Accounting में हम सबसे पहले Journal में Transactions रिकॉर्ड करते हैं, उसके बाद क्रमशह लेजर, Trial Balance, Trading and Profit and Loss Account और आखिर में Balance Sheet बनाते हैं जबकि Tally में हमें सिर्फ Ledger, Stock Group और Stock Items बना कर Vouchers के माध्यम से Transaction रिकॉर्ड करना होते हैं और बाकि ये सभी काम Tally स्वयम ही हमें करके दे देता है यहां Reports के अंतरगरत इन में से आप कुछ को देख सकते हैं इनके साथ ही Tally हमें व्यवसाई या व्यापार्ट को सुचारो रूप से चलाने के लिए अनिकरी Reports भी प्रदान करता है जिने हम Display More Reports की साहता से देख सकते हैं इन्ही रिपोर्ट में से एक बहुत ही महतुपून रिपोर्ट है Daybook जिसके बारे में आजम बताने जा रहे हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं रिपोर्ट से आशे होता है किसी विवरंड से हमने आपको बताया था कि Manual Accounting में जो Entries Journal में की जाती है टैली ने उसे सरल बनाते हुए Entries करने यानी Transactions Record करने के हमें जर्नल के स्थान पर आठ अलग-अलग Standard Accounting Vouchers दिये हैं हम इन सभी पर काम करना सीख चुके हैं अब हमने इन vouchers में जो Transactions Record किये हैं यदि हम उन्हें देखना चाहते हैं तो उसके लिए टैली ने हमें Daybook नाम से एक Report Option दिया है इसमें हम Day-to-day जो Entries करते हैं उन्हें बहुत ही आसानी से देख सकते हैं यह Option हमें तीन जगहों पर मिलता है पहला Transactions Heading के अंतरगत वास्तों में तो यह एक Report है पर Transactions से संबंदित होने से टैली ने इसे Transactions के अंतरगत भी दिया है तूसरा Reports Heading के अंतरगत आने वाले Display More Reports में देखें यहां भी Daybook हैं तीसरा यदे आप तैली में कुछ भी काम कर रहे हैं और उसी के बीच आपको Daybook देखना है तो आप गोटों की सहायता से भी देख सकते हैं देखें यहां भी Daybook दिखाई पड़ रहा है Daybook के महत्तों को हम एक उतारन से समझ सकते हैं माल लेजिए हमारा कोई बड़ा व्यापार है जिसमें बहुत से कर्मचारी काम करते हैं जो दिन भर में टैली में अलग-अलग vouchers में कई transactions record करते हैं अब हम इन सभी transactions के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें एक-एक करके सभी vouchers खोलकर देखना समझना होगा जिसमें की बहुत समय लग जाएगा इसका सरल तरीका यह है कि हम day book के माधिम से इन्हें देखें हम जिस तारीख या period के transactions देखना चाहते हैं उस तारीख या period की day book open कर लें वहाँ हमें सभी transactions एक साथ मिल जाएंगे और यदि आप उन्हें भी filter करके देखना चाहें तो day book में उसके लिए भी अनेक options दिये गए हैं यहाँ पर हमारी एक बात ध्यान रखें यदि आप सफल business man या सफल accounting बना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो और इसके बाद वाली day book की दो वीडियो बहुत ही महत्वपून हैं इन्हीं ध्यान से देखें और जिस तरह से बताया जा रहा है उस तरह से practice जरूर करें डे बुक देखने के लिए हम gateway of tally पर इसकी shortcut key के press कर रहे हैं यह देखें डे बुक उपन हो गई है यहाँ हम आपको बता दें कि हम आखिरी transaction जिस तारिक में record करते हैं by default उसी तारिक की डे बुक उपन होती है सरेल चिब्दों में ये कहा जा सकता है कि gateway of tally पर current date में जो भी date होगी यहाँ डे बुक में उसी तारिक के transactions दिखाई देंगे यदे आप किसे निश्यत तारिक के सभी vouchers देखना चाहते हैं तो f2 key press करें अब तारिक टाइप करें हम यहाँ पर 31 जुलाई ले रहे हैं यह देखे हमारे द्वारा सिलेक की गई तारिक के सभी vouchers दिखाई पढ़ रहे हैं यदे आप किसे निश्यत अवधी के सभी vouchers देखना चाहते हैं तो आल्टर के साथ f2 key press करें अब आप जिस पीरिट के vouchers देखना चाहते हैं वो पीरिट सिलक करें हम एक मही से एक जुराई का पीरिट ले रहे हैं यह देखे हमारे द्वारा सिलक्ट किये गए पीरियट के सभी vouchers दिखाई पढ़ रहे हैं यदे आप वर्ष के आरंब होने यानि एक अप्रेल से जिस आखिरी तारीक तक आपने ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड किये हैं उस सभी vouchers देखना चाहते हैं तो आल्टर और f2 key को प्रेस करें यहां from में space bar प्रेस करें और फिर enter प्रेस करें यह देखिए date चली गई है और इसी तरह 2 में भी space bar प्रेस करके enter प्रेस करें enter प्रेस करते ही हमने अपनी company में जितने भी vouchers बनाये हैं वो सभी दिखाई पढ़ रहे हैं आगे बढ़ने से पहले उपर वो तारीक या पीरेट सही हो ऐसा चेक कर लें यहाँ पर day book में आप जो vouchers देख रहे हैं उनमें जो भी transactions हुए हैं उनसे प्रभावित होने वाले दोनु लेजर में से एक एक लेजर ही दिखाई पढ़ रहा है यदि आप प्रभावित होने वाले दोनु लेजर दिखना चाहते हैं तो alter और F5 Keys को प्रेस करें यह देखिए दोनु लेजर दिखाई पढ़ रहे हैं अब पुन्ह पहले के स्थिती में आने के लिए alter और F5 Keys को प्रेस करें यदि आप सभी vouchers की report को पूरी details के साथ देखना चाहते हैं तो F12 प्रेस करें configuration menu में अनेक options दिखाई पढ़ रहे हैं हम सबसे पहले show narration को yes करके enterprise कर रहे हैं और इसके बाद format of report में detailed को select कर रहे हैं अब सभी options को yes करते हुए आगे बढ़ते हैं जैसे हम display name for layers पर आते हैं इनके सब options दिखाई पढ़ने लगते हैं हम इने ऐसा ही रहने दे रहे हैं और enterprise करते हुए आगे बढ़ते हैं यहां पर हम आपको एक बात बता दें कि इन सभी options को अच्छे से सीखने और समझने के लिए पहले इने इक बार ध्यान से पढ़ लें और पहले इन options में से एक-एक को yes या no करके और जिन options में सब options हैं उनमें से भी एक-एक को select करके try करना चाहिए ऐसा करने से आपको यह ग्यात होगा कि कौन से option का report पर क्या प्रभाव पढ़ता है चलिए enterprise करके आगे बढ़ते हैं देखिए यहां हमें तारीख के क्रम में narration के साथ सभी vouchers की पूरी details दिखाई पढ़ रही हैं यहां आपको एक बात बता दें आप कहीं भी काम कर रहे हूं और वहां से सबसे आखरी में जाना चाहते हों तो end की press करें यह देखिए हम इस report के आखिर में आ गए हैं इसी तरह शुरुआत में आना चाहते हैं तो home की press करें टैली में हम day book तो देखी रहे हैं इसे के साथ हम आपको manual accounting की journal भी बता रहे हैं इन दोनों को देखकर आप समझ सकते हैं कि manual accounting की journal और टैली में computer accounting की day book दोनों एक ही हैं दोनों में सौधों की तिथिवार यानी day by day और दोहरा लेखा प्रणाली के सिधान्तू के अनुसार विवरण के साथ विधिदर debit और credit बक्ष में entry की गई है इस वीडियो में आपने day book का दिन प्रतिदिन होने वाला उप्योग सीखा इसके बाद वाली दो वीडियो में हम day book में उप्योग होने वाले अन्य options के बारे में बताएंगे